तो नंबर वन में देखिए ये सॉन्ग ट्रेंड कर रहा है, नंबर टू में ये सॉन्ग ट्रेंड कर रहा है, नंबर थ्री में ये सॉन्ग ट्रेंड कर रहा है, नंबर फोर में ये सॉन्ग ट्रेंड कर रहा है। अगर ट्रेंडिंग साउंड पर अगर आप रील को बनाते हो तभी तो आपका रील वायरल होगा, क्योंकि ट्रेंडिंग ऑडियो रहेगा तभी तो आपका वीडियो
मैं कर लेता हूँ और रीच मीडिया एंटरटेनमेंट दो कैटेगरी सिलेक्ट करने के बाद क्लिक करके डन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं इसको डन पे क्लिक करूंगा ये भैया आपका
करने में कामयाब हो जाओगे, आपका रील 100% वायरल होगा। देख सकते हैं अट्ठाईस उनतीस को पोस्ट भी कर दिए हैं और इनके रील व्यूज नहीं आते और ना ही कभी आएंगे, क्योंकि इन्होंने गलत सेटिंग को कर रखा। और
यहाँ से आप बिल्कुल प्रूफ के साथ देख सकते हैं कि जैसे ही मैं अपने इंस्टाग्राम पर क्लिक करता हूं और जैसे ही मैं अपने प्रोफाइल पे जाता हूं तो मैंने अपने इंस्टाग्राम पर एक न्यू आईडी बनाया, एकदम नया नया आईडी जो कि मैंने परसों बनाया है। और जैसे ही मैंने अपने आईडी को बनाया और इस पर रील अपलोड करना स्टार्ट किया तो यहाँ पर देख सकते हैं कि स्टार्टिंग से मेरे कुछ काच व्यूज आए और यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे नया नया आईडी पे केवल जिस पर भैया चालीस बयालीस फॉलोअर है उस पर देख सकते हैं कि बारह हजार व्यूज आ गए हैं, तीन हजार व्यूज आ गए हैं और मेरे रील वायरल होना स्टार्ट हो गए हैं। और प्रत्येक समय मेरे रील पर लाइक आते रहते हैं, घंटा घंटा में दो सौ तीन सौ लाइक आते रहते हैं और भैया इस पर खटाखट फॉलोअर्स इंक्रीज होते रहते हैं। जो कि मेरा ये न्यू आईडी है, मैंने इसको तीन दिन पहले बनाया और केवल आठ से दस रील को डाला है और यहां पर देख सकते हैं एकदम प्रूफ के साथ कि अब मेरे रील वायरल होना स्टार्ट हो गया है। तो कहीं ना कहीं आप अपने इंस्टाग्राम के रील को गलत तरीके से अपलोड करते हो और बहुत सारे गलतियों को करते हो और बहुत सारे सेटिंग्स को छोड़ देते हो, जिसके कारण आपके इंस्टाग्राम के रील पर व्यूज नहीं आते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको डिटेल से बताने वाला हूं कि इंस्टाग्राम पर रील अपलोड करने का सही तरीका क्या है, क्योंकि जब तक आप रील अपलोड करके सही सेटिंग को नहीं लगाओगे और रील को अपलोड करने के बाद कौन-कौन से ट्रिक को लगाना होता है। मेरे बहुत सारे पुराने पुराने आईडी भी है जिस पर देख सकते हैं कि ये सारे रील को मैं अपलोड करता हूं, जिस पर भैया देख सकते हैं कि यहां पर मिलियन में व्यूज आता है। तो वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा, आपका भी Instagram Reels वायरल होने लगेगा। यहां से आपको बिल्कुल डिटेल में समझाने के लिए मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। मोबाइल के स्क्रीन पर आने के बाद यहां से मैं अपना इंस्टाग्राम को ओपन कर लेता हूं। इंस्टाग्राम को ओपन करने के बाद यहां पर देख सकते हैं इंस्टाग्राम पर एक अकाउंट है, अकाउंट है और भैया ये रील को अपलोड करते हैं और व्यूज कितने आते हैं देखो, तिरसठ व्यूज, एक सौ चौहत्तर व्यूज, एक सौ नवासी व्यूज, एक सौ छब्बीस व्यूज, एक सौ तीन व्यूज, यहां पर एक सौ बावन व्यूज, एक सौ अड़तालीस व्यूज। यहां पर देख सकते हैं कि कोई भी रील इनके दो सौ चार सौ व्यूज नहीं गए हैं और ये अपने इंस्टाग्राम पर जो है यहां पर देख सकते हैं अट्ठाईस उनतीस को पोस्ट भी कर दिए हैं और इनके रील व्यूज नहीं आते और ना ही कभी आएंगे, क्योंकि इन्होंने गलत सेटिंग को कर रखा और इनको अपलोड करने का तरीका मालूम नहीं है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले कौन से इंपॉर्टेंट सेटिंग्स को लगाना होता है जिससे आपका रील वायरल होने के लिए रेडी हो जाएगा, उसके बाद ही ना एल्गोरिदम काम करेगा। क्योंकि भैया जब तक सेटिंग नहीं करोगे, जब तक अपने अकाउंट को सही तरीके से सजाओगे नहीं, तब तक आपका एल्गोरिदम वायरल होने के लिए कैसे होगा। तो सबसे पहले आपको सेटिंग करने के लिए या तो अगर आपका कोई इंस्टाग्राम का अकाउंट है, जो कि अगर आपका नया नया इंस्टाग्राम पर नया नया अकाउंट को अगर आपने बना रखा है, इंस्टाग्राम अकाउंट कैसे बनाया जाता है प्रोफेशनल तरीके में, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। ये वीडियो खत्म होने के बाद आप वीडियो देख लीजिएगा। ठीक है,
तो सेटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको तीन गो लाइन मिल रहा है ना, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे चले जाना है। जैसे ही आप सेटिंग एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे जाइएगा तो बहुत सारे गलती को करते हो। तो सबसे पहले आप लोग क्या गलती करते हो, यहाँ पर देखिए आपको अकाउंट प्राइवेट, यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो ठीक है। तो आप अपने अकाउंट को प्राइवेट करके रखते हो, भैया कहां से व्यूज आएगा, व्यूज कहां से खोज रहे हो। अगर आप अपने अकाउंट को प्राइवेट करके रखोगे जिंदगी में कभी व्यूज नहीं आएगा। तो सबसे पहले यहां पर क्लिक करके अकाउंट का जो ये प्राइवेट अकाउंट है इसको सिंपली बंद कर लेना है, ठीक है। यहां से जैसे ही इसको बंद करोगे आपका अकाउंट पब्लिक हो जाएगा, ठीक है। दूसरा सेटिंग में आप लोग गलती कहां पे करते हो, तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ को थोड़ा सा नीचे स्लाइड करना है, नीचे स्लाइड करना है। जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे स्लाइड कीजिएगा तो यहाँ पर देखिए फॉर प्रोफेशनल में आपको अकाउंट टाइप एंड टूल्स का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। तो simply account type and tools वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही अकाउंट टाइप एंड टूल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो यहां पर देखिए switch to professional account and business account का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहां पर सबसे ऊपर में स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो सिंपली उस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही उस पर क्लिक कीजिएगा तो यहां पर आपको देखिए यहां पर गेट प्रोफेशनल टूल्स का दिखेगा, तो यहां से कंटिन्यू कर दीजिएगा, इसको भी कंटिन्यू कर दीजिएगा, इसको भी कंटिन्यू कर दीजिएगा, इसको भी कंटिन्यू कर दीजिएगा। जैसे ही आप इसको कंटिन्यू कीजिएगा तो यहां पर आपको बहुत सारा कैटेगरी आ जाएगा। तो भैया सबसे पहले आपको अपना कैटेगरी फाइंड करना है। अगर आप ब्लॉगर हो तो यहां से ब्लॉगर सिलेक्ट कर लीजिएगा। कोई एजुकेशन से रिलेटेड रील बनाओगे, education, health tips and beauty, जो भी अगर आप जैसा भी प्रकार के रील को बनाओगे उस प्रकार से क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए भाई भैया अगर आप एडिटर हो एडिटर क्लिक कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पर पब्लिक फिगर हूं तो यहाँ पर मैं पब्लिक फिगर को सिलेक्ट कर लेता हूं। अगर आपका भी मर्जी है तो यहाँ से पब्लिक फिगर को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से डन पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद डन पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले बोलेगा कि अगर आप क्रिएटर हो तो क्रिएटर पर सेलेक्ट कीजिएगा, अगर आप बिजनेसमैन हो तो बिजनेस पर सेलेक्ट कीजिएगा। तो भैया मुझे क्या करना है, रील को वायरल करना, मैं एक क्रिएटर हूं तो क्रिएटर पर क्लिक करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा तो यहां से आपको कुछ नहीं करना है, यहां से कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहां पर आपको बहुत सारे पांच स्टेप्स फॉलो करने होंगे, ठीक है। तो अगर आप पांच स्टेप्स को फॉलो कर लेते हो तो आपका अकाउंट प्रोफेशनल बन जाएगा। तो सबसे पहले यहां से गेट इंस्पायर इस पर क्लिक करके सिंपली यहां पर देखिए टिक वाला आइकन है ना, उस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही क्लिक कीजिएगा भैया गुब्बारा फूटेगा और आपका एक स्टेप कंप्लीट। दूसरा ग्रो your audience पर क्लिक करके यहां पर किसी पर भी एक पर टिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा बैक आ जाइएगा और यहाँ से गुड वाले आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। दो स्टेप कंप्लीट। यहाँ से इंट्रोड्यूस your self पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आपको क्या बोल रहा है, यहाँ से आपको स्टोरी और पोस्ट करने के लिए बोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ से सिंपली जो भी अगर आपका मर्जी रहे तो यहाँ से एक दो पोस्ट मार दीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर कोई भी पोस्ट करने का मन है तो यहाँ से दो चार पाँच गो पाँच गो पोस्ट करने के लिए बोलता है, तो यहाँ से कुछ भी कैप्शन वगैरह को लिख के आप यहाँ से पोस्ट कर दीजिएगा। जैसे ही पांच पोस्ट को कंप्लीट कीजिएगा, आपका ये जो है ये वाला ऑप्शन ये भी कंप्लीट हो जाएगा। टेल फ्रेंड में रीच वगैरह कुछ पे क्लिक कर दीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से इसको भी कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं कर लेता हूँ और रीच मीडिया एंटरटेनमेंट दो कैटेगरी सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट कर लेता हूँ, कमेंट एंड, uh, मैं क्या करता हूँ मैसेज पे क्लिक करके डन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं इसको डन पे क्लिक करूंगा ये भैया आपका कंप्लीट हो गया। इतना सारा सेटिंग्स करने के बाद अब आपके लिए गुड न्यूज है, अब आप इंस्टाग्राम पर रील वायरल करने के लिए रेडी हो और आपका इंस्टाग्राम पर सारा सेटिंग कंप्लीट हो चुका है। अगर अब आप अपने रील को अच्छे तरीके से अपलोड कर दोगे आपका रील खटाक से वायरल हो जाएगा। तो चलिए इंस्टाग्राम पर सही तरीके से रील कैसे अपलोड करना है वहां पर देखिए। उसके लिए सबसे पहले यहां पर आपको एक प्लस का आइकन देखने को मिल रहा होगा, तो प्लस के आइकन पर क्लिक कर लीजिएगा। प्लस के आइकन पर क्लिक करने के बाद अगर आपको यहां से पोस्ट करना है पोस्ट देख लीजिएगा, स्टोरी क्या चीज डालना है तो मुझे रील डालना है, तो मैं यहां से रील वाले सेक्शन पे क्लिक कर देता हूं। ये हो गया पहला ऑप्शन। अगर आपका इस केस में ओरिजिनल साउंड रहेगा तभी आप यहां से रील को अपलोड कीजिएगा, वरना अगर आप कोई रील या फिर कोई सॉन्ग्स पे रील अपलोड करना चाहते हैं तो यहां से रील पर क्लिक कीजिएगा और यहां से आपको जो भी सॉन्ग लेना है, जो भी यहां पर ट्रेंडिंग सॉन्ग रहेगा तो केवल ट्रेंडिंग सॉन्ग पर ही रील को अपलोड कीजिएगा। यहां पर देखिए ट्रेंडिंग लिखा गया ना, ये तीर का आइकन का मतलब होता है ये ट्रेंडिंग सॉन्ग है। अगर ट्रेंडिंग वाले आइकन पर क्लिक कीजिएगा तो नंबर वन में देखिए ये सॉन्ग ट्रेंड कर रहा है, नंबर टू में ये सॉन्ग ट्रेंड कर रहा है, नंबर थ्री में ये सॉन्ग ट्रेंड कर रहा है, नंबर फोर में ये सॉन्ग ट्रेंड कर रहा है। अगर ट्रेंडिंग साउंड पर अगर आप रील को बनाते हो तभी तो आपका रील वायरल होगा, क्योंकि ट्रेंडिंग ऑडियो रहेगा तभी तो आपका वीडियो ट्रेंडिंग बनेगा ना मेरी जान। तो यहां से आपको ध्यान रखना है, यहां से आपको ट्रेंडिंग साउंड को ही हमेशा लेना है और अपने वीडियोज के अनुसार लेना है। अगर आपका ओरिजिनल वॉइस है तो वहां से आप अपलोड कीजिएगा। तो चलिए कि भैया मुझे ये वाला साउंड को पसंद आ गया, मुझे इस पर बनाना है, तो इस पर क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए ये नौ नंबर पर ट्रेंडिंग कर रहा है, यूज ऑडियो पर क्लिक कर देना। यूज ऑडियो पर क्लिक करने के बाद यहां से आपका कैमरा खुल जाएगा, यहां पर आपका गैलरी रहेगा, गैलरी पे क्लिक कर दीजिएगा। गैलरी पे क्लिक करने के बाद यहां से आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, जो रील को आपको अपलोड करना है उस वाले रील को सिलेक्ट कर लीजिएगा। उस वाले रील को सिलेक्ट करने के बाद यहां से अब आपको अगर आपको फिल्टर लगाना है तो यहां से फिल्टर पर क्लिक करके यहां से जो भी आपका फिल्टर रहेगा, अगर भैया चेहरा वगैरह को गौर करना है तो यहां से फिल्टर को सिलेक्ट कर लीजिएगा। फिल्टर को सिलेक्ट करने के बाद यहां पर एडिट वीडियो पर क्लिक करके अगर आपको साउंड वगैरह मैनेज करना है तो यहां से आप साउंड वगैरह को पे क्लिक करके देखिए एडजस्ट पे क्लिक करके साउंड वगैरह को आगे पीछे कर सकते हो, ठीक है। जहां पर आपको परफेक्ट लगे डन पर क्लिक कर दीजिएगा। इतना काम करने के बाद अगर आपको भैया वीडियो में कोई छेड़छाड़ करना है तो वीडियो पर क्लिक करके यहां से स्प्लिट करके काट छाट के यहां से आप अपने वीडियोज में इफेक्ट वगैरह को भी लगा सकते हो। देखिए जैसे मैंने यहाँ पर इफेक्ट लगा दिया, अगर मैं अपने वीडियोज को चलाऊंगा तो देखिए कैसे होगा। देखिए
देखिए मैंने चलाया, यहाँ से देखिए इफेक्ट लग गया। अगर आप अपने वीडियोज को स्लो फास्ट करना चाहते हो, स्पीड पे क्लिक करके आप अपने वीडियोज को स्लो फास्ट कर सकते हो साउंड के अनुसार। अगर आप अपने वीडियोज को क्रॉप करना चाहते हो, जूम आउट जूम इन करना चाहते हो, यहाँ से आप अपने वीडियोज को क्रॉप कर सकते हो। अगर आप अपने वीडियोज को रिप्लेस करना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक करके कोई और पार्ट को यहाँ से रिप्लेस कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से कोई और पार्ट को लगा सकते हो विभिन्न प्रकार के। इतना काम करने के बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब आ जाता है, देखिए भैया आपको अपने वीडियोज में कवर फोटो को लगाना है। अगर कवर फोटो को लगाइएगा, अगर आपके प्रोफाइल पर कोई आएगा, विजिट करेगा, अगर उसको कवर पसंद आएगा ना तभी तो आपके रील को देखेगा। तो एडिट कवर, यहाँ पर देखिए एडिट कवर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद मुझे पता है वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो रहा है, लेकिन भैया एक बार अगर आप समझ लोगे ना तो आप इंस्टाग्राम का मास्टर बन जाओगे, मास्टरमाइंड, फिर हर रील को वायरल करोगे। अगर आपको रिलेटेड वीडियो से रिलेटेड गैलरी में कोई फोटो है तो यहां से भैया क्लिक करके गैलरी से भी आप कवर फोटो को अटैच कर सकते हो, या फिर अगर आप ऐसे स्लाइड कीजिएगा ना तो देखिए आपका वीडियो का ऑटोमेटिक कवर शो करेगा। तो जिस पर मन है उस पर क्लिक करके डन पर क्लिक कर दीजिएगा तो ये आपका अटैच हो जाएगा। अब देखिए इतना काम करने के बाद ये तो बेसिक हो गया। इतना काम करने के बाद अब आपको कैप्शन लिखना है। तो आप लोग कैप्शन नहीं लिखते हो, डायरेक्ट हैशटैग लगा के अपलोड कर देते हो। तो भैया इंस्टाग्राम को पता कैसे चलेगा बाबू कि कौन से जो है आपका वीडियो है, किस रिलेटेड ऑडियंस के पास भेजना है, ये सब कुछ पता नहीं चलेगा। तो जैसे मेरा मान लीजिए बिहाइंड सीन है तो B E H I N D behind scene ऐसे करके लिख देता हूं। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, इमोजी दे देना है। कुछ इमोजी देने के बाद यहां से थोड़ा सा नीचे बैक बैक आना है, एक दो को डॉट मार लीजिएगा। डॉट मारने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको जो है भैया आपको अपने वीडियो से रिलेटेड हैशटैग लगाना है। जब तक हैशटैग नहीं लगाओगे तब तक आपका वीडियो वायरल कैसे होगा, कैटेगरी कैसे पता चलेगा। तो हैशटैग आपको कहां से मिलेगा, उसके लिए आपको गूगल पे चले आना है। गूगल क्रोम पे आने के बाद यहां पर आपको कुछ नहीं करना है, आपको जिस भी रिलेटेड हैशटैग चाहिए, जैसे आपको भोजपुरी गाना से रिलेटेड हैशटैग चाहिए, जैसे आपको राम मंदिर से रिलेटेड हैशटैग चाहिए, जैसे आपको शूटिंग से रिलेटेड हैशटैग चाहिए, जैसे आपको ट्रेंडिंग हैशटैग चाहिए, आपको अपने वीडियो से रिलेटेड यहां पर हैशटैग खोजना है। हैशटैग कैसे खोजना है, मेरा है शूटिंग से रिलेटेड, तो मैं यहां से लिख देता हूं शूटिंग पॉपुलर, ठीक है, हैशटैग इंस्टाग्राम, ठीक है, इंस्टाग्राम। इतना लिखने के बाद सिंपली आपको सर्च कर देना है। इतना लिखने के बाद आपको बहुत सारे वेबसाइट आ जाएंगे, सिंपली इस पर क्लिक कीजिएगा और शूटिंग से रिलेटेड जितने भी पॉपुलर हैशटैग हैं जो कि बहुत ज्यादा सर्च होता है, यहाँ पर बहुत सारे हैशटैग आ जाएंगे। कुछ नहीं करना है बबुआ, यहाँ से कॉपी पे क्लिक मारो, देखिए कॉपी हो गया, कॉपी हो गया ना। कॉपी होने के बाद सिंपली यहाँ पर आओ, अपने इंस्टाग्राम पे आ जाओ, यहाँ पर क्लिक करके यहाँ से सिंपली पेस्ट कर दो। देखिए एक बार में आपका सारा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हैशटैग पेस्ट हो गया ना। यहाँ से आपको हैशटैग ढूंढने और खोजने का जरूरत ही नहीं पड़ेगा, सारा ट्रेंडिंग हैशटैग तो ससुरा एक ही बार में मिल गया। इतना काम करने के बाद अगर आप किसी को टैग करना चाहते हो, टैग पर क्लिक करके यहाँ से टैग कर सकते हो, या फिर अगर आपको किसी के साथ वीडियोज बना रहे हो तो उनको कोलाबरेशन के लिए अगर उनका नाम सर्च मारिएगा ना
तो उनका नाम आ जाएगा। जैसे कि बादशाह गोल्डन है, यहाँ से मैं अगर ले रहा हूँ तो देखिए मेरा नाम आ गया। यहाँ से ऑडियंस जो है ये आपका हमेशा एवरीवन होना चाहिए। इतना काम करने के बाद अब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ से ऐड टॉपिक करना है। अगर आपका इंस्टाग्राम का नया नया अकाउंट है तो जब तक बताओगे नहीं कि भैया क्या क्या चीज में मेरे वीडियोस में है तब तक कैसे होगा। तो ऐड टॉपिक पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आपको बहुत सारे टॉपिक्स आ जाएंगे और यहाँ से आपको तीन जो सिलेक्ट है ना, तीन कैटेगरी फाइंड करने को मिलेगा। तो जैसे अगर आपका फिटनेस से रिलेटेड है, यहाँ पर फिटनेस देख लीजिएगा। अगर आपका कार्टून से रिलेटेड है, कार्टून देख लीजिएगा। अगर आपका साइंस एंड टेक से रिलेटेड है, साइंस एंड टेक देख लीजिएगा। अगर आपका कोई आर्ट है तो आर्ट देख लीजिएगा। यहाँ पर आपका जिस भी रिलेटेड है, फोन है, एसेसरी, यहाँ पर आपको बहुत सारे कैटेगरीज मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से मेरा टीचिंग मेथड है वो क्लिक कर देता हूँ, टेक्नोलॉजी है वो क्लिक कर देता हूँ। अगर आपका जिस भी रिलेटेड है अपना कैटेगरी को सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से डन पर क्लिक कर दीजिएगा। इतना काम करने के बाद नीचे में यहाँ से देखिए फेसबुक का जो ये रिकमेंडेशन है, अगर ये ऑफ रहेगा तो सिंपली इसको ऑन करके यहाँ से आप अपने फेसबुक वगैरह को लिंक कर लीजिएगा। इसको लिंक करने के बाद देखिए नीचे में आपको एडवांस सेटिंग का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो सिंपली एडवांस सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा। एडवांस सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए ये अगर ये ऑन रहेगा तो सिंपली इसको ऑफ कर दीजिएगा। ऑफ करने के बाद देखिए हाइड लाइक काउंट, अगर आपके रील वगैरह, अगर आपका नया नया इंस्टाग्राम अकाउंट है, अगर आपके रील वगैरह पे कम लाइक आते हैं तो लोगों का मेंटेलिटी हो गया जिसके रील पर कम लाइक होते हैं उसके रील को लोग स्लाइड कर देते हैं। तो लाइक काउंट को हाइड कर दोगे तो भैया वो आपके व्यूज को थोड़े देखेंगे। आपके रील अच्छा रहेंगे तो लोग आपकी रील को देखेंगे, लेकिन जब कम लाइक रहते हैं ना, अगर आपका रील कितना भी अच्छा रहता है तो लोग आपकी रील को नहीं देखते हैं। तो सिंपली लाइक काउंट को हाइड कर दीजिएगा। इतना काम करने के बाद देखिए allow people to download reel, इसको मैंने बंद कर रखा है। और यहाँ से अपलोड your high quality, अगर आपका रील फटता वगैरह है तो हाई क्वालिटी पे क्लिक करके यहाँ से इसको ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपका रील हाई क्वालिटी में अपलोड होगा। इतना काम करने के बाद अब आपको सिंपली यहाँ से शेयर वाला ऑप्शन दिख रहा है ना, शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा कुछ समय आपका वेटिंग लेगा और आपका रील अपलोड हो जाएगा। और अपलोड करने के बाद आप लोग गलती कर देते हो, जिसके कारण आपका जो रील है ना वो 100-200 व्यूज पर जाकर रुक जाएगा। अपलोड करने के बाद अभी देखिए आपको कुछ नहीं करना है। अपलोड करने के बाद आप लोग बहुत सारे गलतियों को करते हो। तो अपलोड करने के बाद सबसे फर्स्ट गलती आप लोग क्या करते हो भैया, अपलोड करते हो और वही अकाउंट से अपने रील को देख लेते हो। भैया अपलोड करने के बाद अगर बार बार अपने अकाउंट से अपने रील को डालोगे और उसी अकाउंट से अपने रील को देखोगे, मतलब आप इनवैलिड एक्टिविटी कर रहे हो। और भैया अगर आप इनवैलिड एक्टिविटी करोगे कहां से आपका रील वायरल होगा बाबू। इनवैलिड एक्टिविटी इंस्टाग्राम के एल्गोरिदम को पता चल जाता है कि अपने रील को देखकर व्यूज बढ़ा रहा है, तो फिर खुद ही देखो ना, खुद के लिए बनाया हो तो खुद ही देखो भैया, बार बार देखो, फिर वो पब्लिकली क्यों डाल रहे हो। तो आपको ये गलती नहीं करना है, खुद के अकाउंट से खुद की रील को आपको एकदम नहीं देखना है, कसम खा लेना है, नहीं देखना है। दूसरा गलती आप लोग क्या करते हो भैया, अगर आप इंस्टाग्राम पर रील को अपलोड करते हो उसके बाद दनादन दनादन अपने दोस्तों के पास शेयर करने लगते हो और इतना ज्यादा शेयर करते हो उसका भैया कोई लिमिट नहीं है, सारे लोगों के पास शेयर कर देते हो।
लिंक डाल देते हो, मैसेज कर देते हो और हर जगह, और आपके दोस्त लोग पता है वो आपके इंस्टाग्राम रील को देखेंगे ही नहीं। आप कितना मेहनत कर रहे हो, क्या कर रहे हो, उससे उनको कोई मतलब नहीं है, वो आपके रील को नहीं देखेंगे। क्या करेंगे, उनके पास आपने रील को शेयर कर दिया, वो आपके लिंक पर क्लिक करके बैक आ जाएंगे, ठीक है, आपके रील पर क्लिक करके बैक आएंगे। इससे क्या होगा ना, आपके रील का ऑडियंस रिटेंशन डाउन हो जाएगा। जब आपके रील्स का ऑडियंस रिटेंशन डाउन हो जाएगा तो भाई जब आपके रील्स का ऑडियंस रिटेंशन डाउन हो जाएगा तो इंस्टाग्राम को लगेगा, उनके एल्गोरिदम को लगेगा कि भाई इस रील में कोई दम नहीं है, इस रील में कोई मजा नहीं है। तो भैया जो रील आपका वायरल होने वाला है ना, वो रील भी आपका वायरल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आपके रील का एल्गोरिदम पकड़ लिया है कि इस पर ऑडियंस रिटेंशन कम है और बहुत ज्यादा शेयर करने के वजह से आपका इंस्टाग्राम का एल्गोरिदम धर लेता है कि भैया ऑडियंस रिटेंशन नहीं है, मतलब मजेदार रील नहीं है, और फिर वो वायरल नहीं हो पाता है। उसके बाद अगर आपको देखना है तो क्या करो भैया, दोस्तों से बोलो, उनका मोबाइल लो, उनमें अपना इंस्टाग्राम का नाम सर्च मारो और उनके आईडी से अपने इंस्टाग्राम रील को देखो, दो तीन बार प्ले करके देखो, तीन चार बार उसको मतलब बार बार रिपीट करके उसके वॉच टाइम को गेन करो, एक प्यारा सा कमेंट करो, एक बढ़िया से लाइक करो और उसके बाद लॉग आउट मार के दे दो। अब आपको दो पॉइंट का एकदम खास ख्याल रखना है। उसमें से जो नंबर वन होता है भैया, आपको हमेशा ट्रेंडिंग जो ऑडियो होता है ना, उस पर आपको पांच से छह रील बनाना है। कोई अगर कोई भी टॉपिक अगर ट्रेंड में चल रहा है, कोई भी ऑडियो अगर नंबर वन नंबर टू पे ट्रेंड कर रहा है, तो आपको एक ही साउंड पे कम से कम दो से तीन रील बनाना है, ठीक है। आपको कुछ नहीं, आप लोग गलती कहां पे करते हो क्या कि भैया ट्रेंडिंग साउंड वाले ऑडियो को डाउनलोड कर लेते हो और उसको किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन में एक्सपोर्ट मार के और डायरेक्ट ओरिजिनल वॉइस बना के उसको अपलोड कर देते हो। ना बाबू, अगर ऐसी गलती को करोगे भैया मर जाओगे, लेकिन आपका कभी रील वायरल नहीं होगा, ठीक है। तो ये सब छोटी छोटी गलतियों को मत कीजिएगा। दूसरा, ऑडियंस रिटेंशन का एकदम खास ख्याल रखना है और अपने वीडियोज में कुछ ऐसे यूनिक पॉइंट को घुसाना ना जिसके कारण आपकी वीडियोज को रिपीटेडली देखे, ठीक है। कुछ ऐसा सस्पेंस घुसा दीजिए, कुछ ऐसा ट्विस्ट घुसा दीजिए, कुछ ऐसा फनी बात घुसा दीजिए, या फिर कुछ ऐसा सस्पेंस क्रिएट कर दीजिए ना जिससे लोग आपकी रील को है ना बार बार बैक बैक करके देखे या फिर दो बार तीन बार देखे। अगर आप ऐसा करने में कामयाब हो जाओगे, आपका रील हंड्रेड परसेंट वायरल होगा, इसमें कोई भी दो मत नहीं है। तो जाहिर सी बात है, आज का जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के पास वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। अगर आपको फेसबुक और इंस्टाग्राम से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होता है तो यहां पर क्लिक करके आप वीडियोज को देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। जाइए, देखिए, सीखिए, पैसे कमाइए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।